Good morning dear students, today we are going to learn factors and multiples, chapter number 3 for grade 6 So, सबसे पहले बेटा हमने सीखना है कि ये आपके factors और multiples होते क्या है So, इसके लिए factor क्या होता है? Factor जो है, जैसे किसी number को break करके लिखे है ठीक है, जैसे कोई number है, सबसे हमने 4 ले लिए कि वो किस-किस number से वो divide हो रहा है Exact divisor है और remainder आपका 0 हो रहा है ठीक है, तो let us start doing it, इसकी definitions मैंने लिखे होई है ये आपने notebook में note down कर लेगी है Factor क्या होता? A factor of a number is the exact divisor of that number ठीक है, exact divisor होगा उस number का, ठीक है और उसमें क्या होगा, remainder 0 हो जाएगा, जैसे आपका example मैंने ले रखी है Factor of 8, factor of 8 क्या हो जाते है 1, 2, 4 and 8, ठीक है जी? तो जब हमने 8 को 1 से किया, तो भी remainder 0 है, 2 से करेंगे, तो भी remainder 0 आ रहा है 4 से किया, तो ये जो आपके factors क्या जाएगे, 1, 2, 4 and 8 are the factors of 8 multiples क्या होते है, multiples क्या होते है, table, मतलब table की form में लिखना, ठीक है, multiply करना multiple से क्या हुआ, multiply करना a number is said to be multiple of any of its factors ठीक है, कोई number है, वो क्या होगा, अपने factors का multiple होगा जैसे 15 की क्या factors है, 1, 3, 5, 15 है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि 15 is the multiple of 1, 3, 5, 15 मतलब 1 के table में भी 15 आता है, 3 के table में भी 15 आ रहा, 5 के table में भी 15 आता है और 15 के table में obviously 15 आ रहा, 15 बंजा 15 भी, ठीक है जी, तो क्या हुआ, the multiple of a number is said to be the multiple a number is said to be multiple of any of its factor, ठीक है, जो इसके 15 की जो factor आए, ठीक है, जो factors है, वो क्या है, multiple of that number अभी very important note है, जो आपने ध्यान में रखना है, और इसको apply भी करना है, तो वो क्या है, कि 1 is the factor of every number, 1 जो है, हर number का factor होता है ठीक है जी, जब हम factor निकालते हैं, तब सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, 1 लिखते हैं ना, तो 1 is the factor of every number and every number is a factor of itself, बत्ला हर number जो है, अपने आप में अपना factor है, ठीक है, 15 को 15 से डिवाइड करें, निमेंडर क्या बच रहा है, 0 बच रहा है, that means 15 is the factor of 15, ठीक है, एक factor 51 हो गया और एक factor हो गया 15, ठीक है, यह डोनों चीज़े आपने नोड करनी हैं, और इसको अपने factor निकालते हुए ध्यान में रखना है, प्राइम factors हमने पहले भी किया हुआ है, प्राइम factors क्या होते हैं, प्राइम factors the number having exactly two factors, ऐसे numbers जुनके दो factors होते हैं, one and itself, examples मैंने दिखा दिया आपको 2, 3, 5, 7, 11 and 13, 2 जो है किसी और के table में नहीं आता है, या तो 1 से divide हो रहा है, या फिर 2 से, खुद ही 2 से divide हो रहा है, इसी तरह से 3 भी ऐसे ही है, ठीक है, 5, 7, यह सारे ऐसे numbers हैं, जो किसी और number के table में नहीं आते हैं, यह किसी और number से आप इसको divide नहीं कर सकते हैं, आप co-prime numbers क्या होते हैं, two numbers are set to be co-prime if they do not have any common factor other than one two numbers co-prime कब होंगे जब उनका कोई common factor नहीं होगा common factor क्या होगा सिरफ one होगा अगर उनका common factor क्या है one है तो उन numbers को क्या बोलते हैं co-prime numbers तो example जैसे two और three के आपके common factors क्या है जैसे two का क्या हो गया suppose यहांपर two का factor क्या होते है one and two इस तरह से three का factors क्या हो जाएंगे three is equal to one and three तो यहांपर common factor क्या आ रहा है one ही आएगा तो उनों में common number क्या आ रहा है यहांपर one so that means अगर इनका common factor common number one आ रहा है तो यह numbers क्या है co-prime numbers है 2 and 3 are the co-prime numbers अब हमने quickly we will start the exercise 3.4 इसका very first question कर लेते हैं Find the common factors of 20 and 28 20 और 28 के common factors हमें निखालने हैं चीके जी अब इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा 20 के factors निखालेंगे and उसके बाद में 28 के factors निखालेंगे उसके बाद इन दोनों को इन दोनों में जो common numbers होंगे उनको हमने उनको क्या बोलेंगे हैं common factors So let us start doing it factors of 20 and 28 निखालना है हमने factors of 20 and 28 तो factors of 20 क्या होंगे 20 कौन कौन से numbers के table में आता है यह हमने check करना है 20 जो है 1 के table में आता है 2 के table में 20 कहा पर आता है 10 पर ठीके जी उसके बाद 3 अगर हमने 20 को 3 से divide करें पुरा-पुरा divide नहीं होता है 4 के table में 20 आ रहा है उसके बाद 5 में भी 20 आता है तीक है उसके बाद 6, 7, 8, 9 किसी भी number पे 20 डिवाइड नहीं हो रहा है तो next वाला number क्या है 10, 10 के table में 10, 2, 20 होते है तो इसका मतलब यह पुरा-पुरा divide हो रहा है और next वाला अगर हम 11 से लेके 19 तक number देखें तो किसी भी number पे 20 डिवाइड नहीं हो रहा है लास्ट में number क्या आया 20 तो यह इसके हो गए factors of 20 इससे तरह से 28 के निकाल लेंगे 28 कौन-कौन से table से divide हो रहा है वो हमने check करना है कौन-कौन से number से जिसे 1 से divide हो रहा है 2 से क्या 3 के table में 28 आता है नहीं आता 4 के table में 4, 7, 28 होता है 5 में भी नहीं आता 6 में भी नहीं आता 7, 4, 28 होता है तो उसके बाद में 8, 9, 10, 11, 12 किसी में भी नहीं आ रहा है, 14 के टेबल में आता है, 14 तूजा 28 होते हैं, नेक्स्ट वाला आपका 28 आ जागा नमबर, इसके common factors क्या हो गए हैं, हमने common factors देख लेने, common factors क्या हो गए, जो common आ रहा है, दोनों में ही common numbers क्या हैं, 1, 2 and 4, ये क्या हैं आपके common factors, ये आपका अंसर आ गया, these are the common factors of 20 and 28, अब हमने next वाला करना है, common factors of 35 and 50 रिखा लेंगे, अब हमने सबसे पहले check करना है कि 35 कौन कौन से, ये numbers से divide हो रहा है, कौन कौन से numbers पहता है, तेखो पहले 1 तो हमने लिखना है, क्योंकि 1 है, 1 is the factor of every number, उसके बाद 2 से देखा, क्या ये number 2 से divide हो सकता है, ये तो odd number है, तो 2 से वोई number divide होते हैं, जो even होते हैं, अब हमने 3 से चेकी है, 3 से भी नहीं जाएगा ये, 4 से भी नहीं जाएगा, तो हमने 50 के factors देखने हैं, कौन कौन से number से 50, divide हो रहा है, तो पहले हमने देखा, 1 से divide हो रहा है, 2 से भी जा रहा है, 3 के table में 50 नहीं आता, 4 में भी नहीं आता, 5 में आता है, कौन से number पर आता है, 5 tenths are 50, इसके 6 पर भी नहीं आता, 7 पर भी नहीं डिवाइड हो रहा, 8 पर नहीं हो रहा, 9 पर, 10 पर होता है, 10, 5 जा 50 होता है उसके बाद 11, 12, अब हम चेक करेंगे तिल 20, ठीक है, कोई भी नमबर नहीं है, जिससे ये डिवाइड हो, हमारा पर लास्ट नमबर क्या जाएगा, 25 ठीक है, 25 और उसके बाद में लास्ट अगर में यहाँ पर 25 तो 40 या 50 चेक करेंगे, तो लास्ट जो इसका फैक्टर है, वो 50 ही है, आपके कॉमन फैक्टर्स यहाँ पर क्या आजाएंगे, हमने कॉमन फैक्टर्स निकाले देखो, 1 तो कॉमन फैक्टर ही है, उसके बाद आपका नेक्स्ट वला नमबर है, 5, तो कॉमन फैक्टर्स क्या आजाएंगे, we'll be writing कॉमन फैक्टर्स, कॉमन फैक्टर्स इस इ नेक्स वाला कर लेते हैं, multiples, multiples निकाल लें, आप देखो यह वाला question यह जो है आपका, this one is your homework, यह question number two, question number two complete आपने करना है, a and b part both you will be doing yourself, ठीक है, अब हमने करना question number three, part one कर लेते हैं, part one में find the first three multiples, common multiples of six and eight, multiple का मतलब है, multiply करना, tables लिखना, number के tables लिखना है, मतलब six का table लिखोगे आप और eight का table लिखोगे, six और eight में जो common numbers हैं, वो आपने लिख दिने हैं, find out करने हैं, क्या बन जाएंगे, वो common multiple बन जाएंगे, अब now let us write down, अब हमारे पास common multiples of six and eight लिखना है, तो six का table लिख दिया, six का table, six, one's are six, six, two's are twelve, six, three's are eighteen, six, four's are twenty-four, six, five's are thirty, thirty-six, six, seven's are forty-two, six, eight's are forty-eight, six, nine's are fifty-four, six, ten's are sixty-six, six, eleven's are sixty-six, ठीक है, then twelve पे गया, तो seventy-two, ठीक है, अब eight का table लिख लो, eight to the sixteen, twenty-four, thirty-two, forty, forty-eight, then you are fifty-six, sixty-four, seventy-two, common multiples क्या क्या हो जाएंगे, common multiple यहाँ पर देखो, एक तो हमें यहाँ पर twenty-four दिख रहा है, common multiple, एक हमें दिख रहा है, यहाँ पर देखो, यहाँ 30, यहाँ पर कोई भी नमबर खटी नहीं है, उसके बाद thirty-six भी कोई नहीं है, forty-two भी नहीं है, next वला आपके पास है, forty-eight, तो next वला common multiple आपके पास क्या जाएगा, forty-eight, उसके बाद आपके पास आ रहा है, seventy-two, तो क्या-क्या नमबर आपके पास, twenty-four, forty-eight, comma, seventy-two are the common multiples of six and eight, now next वला question number five कर लेंगे, which of the following are co-prime numbers, co-prime numbers कौन से होते हैं, जिनका कोई common factor नहीं होता, one के लेवा, जिनका common factor one होगा, उसको क्या बोलेंगे, co-prime numbers, पहले 18 के निकालेंगे, 18 के factors, one, two, ठीक है, three पर भी जा रहा है, four पर नहीं जाता, five पर नहीं जाता, six पर भी जा रहा है, then seven, eight, ठीक है, eight पर नहीं जा रहा है, 18, nine, nine, two is 18 होते हैं, ठीक है, nine, ten, 11, 12, 13, 14, 15, अब last बोला क्या number है, 18, अब यहां 35, 35 के factors हमने पहले भी निकाले हुआ है, we can check from there also, 35 के numbers क्या हो जाएंगे, factors क्या हो जाएंगे, one, ठीक है, five, seven, and 35, ठीक है, factors निकालने हैं, 18 के भी factors निकालेंगे, और 35 के भी factors निकालेंगे, common factor क्या हो जाएगा, common factor मतलब, दोनों में ही, जो common, इनके numbers है, common factors हमारे क्या हो जाएंगे, यहां पर pencils हमने, check कर लेने हैं, एक तो, one हो गया, और कोई number यहां पर आपको दिख़रा, common, two, यहां पर कोई number two नहीं है, three, ना तो six है, यहां पर, ना nine है, ना 30, कोई भी number common नहीं है, तो common factor क्या है, one है, so, आपका 18 and 35 are co-prime, क्या हैं यह, co-prime numbers है, co-prime numbers, इसको कहेंगे, co-prime, जिनका की common factor क्या है, one है, अब हमारा part B करेंगे, 15 and 37 है, 15 के factors निखा लेंगे, उसके बाद 37 के factors निखा लेंगे, उसके बाद 37 के factors कौन कौन से होंगे, 1 पे हो गया, 37 और किसी table पे जा रहा है, 9, 6, only 37, 1 और 37 इसके factors होगे, अब देखो common factor, common factor क्या हो जाएंगे, वो हमने चेक करना है कि क्यों कौन से इन में common है, common factor सिर्फ यहाँ पर 1 नहीं है, बाकी यहाँ पर कोई भी number इसका common नहीं है, द इसका मतलब है, यह क्या हुए, जिनका common factor 1 आ गया है, वो क्या है, co-prime numbers, so you will be writing 15 and 37 are co-prime numbers, co-prime numbers है, इनका common factor 1 आ रहा है क्योंकि, next वाला कर लेते हैं, next वाला question है, part D करेंगे, आपके पास दो दे रखे है numbers, factors of 17 and 68, factors of 17, क्या हो जाएंगे, 70 ने एक prime number है, जो कि 1 and 17 होगे, factors of 68, 1 से जा रहा है, 2 से, 3 पर नहीं जा रहा है, 4 के table में 68 आता है, उसके बाद, 17, 34 and 68 होता है, ठीक है, आप देखो, यहाँ पर common factor एक तो 1 होगे, और एक यहाँ पर क्या आ रहा है, 17, हमारे पास common factor आ गए, एक हमारे पास 1 आ रहा है, और दूसरा common factor, 17 आ रहा है, तो इसके तो दो factors होगे, को प्राइम नमबर वह होते हैं, जिसका सिरफ एक factor हो, वह भी 1 हो, तो बोथ है बोर दन 2 factors, या 2, बोर दन 1 factor या मोर दन, तो आट मेंज यह दोनों क्या है, आर नाट को प्राइम नमबर्स, यह दोनों 17 and 68 आर नाट को प्राइम, next वाला question है, question number 6 कर लेते हैं, a number is divisible by both 5 and 12, by which number, by which other number will that number be always divisible, अब देखो यहाँ पर हमें कोई ऐसा number निकालना है, जो कि 5 और 12 दोनों से ही divide हो जाए, तो वो number क्यासे होगा, इन दोनों का multiply कर देंगे, तो यह दोनों का multiple होगा, यह ठीक है, तो that means, 12 वो 5 को multiply करेंगे, तो 60 आ गया, तो 60 is the number which is divisible by both 12 and 5, so that's all for today, thank you.